How to fix OnePlus 2 hotspot not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में hotspot not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके हॉटस्पॉट आप किसी को शेयर कर रहा है और आपका हॉटस्पॉट जो कि है दोस्तों काम ही नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों कुछ चीज़ें जो है आपको ध्यान देना ज़रूरी है। कुछ सेटिंग्स आपको सेट करना पड़ेगा दोबारा से, और आपको यहाँ पे कुछ सॉल्यूशंस करना होगा जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सके। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हॉटस्पॉट के रिलेटेड अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो सबसे पहले मोबाइल को रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, नहीं होते तो आप दूसरे सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद आपको वाईफाई नेटवर्क पे क्लिक करना है, हॉटस्पॉट एंड टेथरिंग पर जाना है, वाईफाई एंड हॉटस्पॉट को ओपन करना है। उसके बाद आपको सिक्योरिटी, सिक्योरिटी सेट करना है W P A to personal. ठीक है, आप दोस्तों यहाँ पर यह भी ट्राई कीजिएगा विदाउट सिक्योरिटी कोड, नॉन पे ट्राई करके भी आप सिक्योरिटी कोड यहाँ पे हटा के जो है आप शेयर कीजिएगा अपने हॉटस्पॉट को। कई बार दोस्तों पासवर्ड की वजह से जो है कनेक्ट नहीं हो पाते। ठीक है, तो पासवर्ड को रिमूव करते हुए भी आप एक बार ट्राई करके देखिए, अगर काम कर रहा है तो आप W P A to personal set करके पासवर्ड सेट कर दीजिएगा। उसके बाद ए पी बैंड, ये ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। सारे डिवाइसेस में 5.0 गीगाहर्ट्ज़ वाले बैंड जो है काम नहीं करते हैं। ठीक है, सारे डिवाइसेस में दोस्तों आपका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड काम करेगा, लेकिन 5.0 गीगाहर्ट्ज़ बैंड काम नहीं करते, ये आपको ध्यान देना होगा। अगर उसमें नॉन सपोर्टेड है तो आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ यूज़ करना है, अगर उसमें सपोर्ट करते हैं 5 गीगाहर्ट्ज़ तो आप दे सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ सेटिंग्स है जो कि आपको यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। अभी बात करते हैं सॉल्यूशन। सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले आपको जाना है सिस्टम सेटिंग पर ही जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, सिस्टम पर जाइए, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करें, reset wifi mobile and Bluetooth पर जाइए, रीसेट कीजिए अपने नेटवर्क सेटिंग को। उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए, मोबाइल पासवर्ड भर के रीसेट कर दीजिए। रीसेट करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोबारा से चेक करके देखना है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। पावर ऑफ के स्विच में आपको 2 सेकेंड क्लिक करके रखना होगा, उसके बाद ओके कर देना है। जैसे ओके करेगा फ़ोन आपका बंद हो जाएगा, रिबूट हो जाएगा सेफ मोड पे, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो सेफ मोड पे रिबूट करके देखें, सॉल्व होते हैं प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर नहीं होते तो जाइए सेटिंग, उसके बाद दोस्तों आपको सिस्टम पर जाना है और यहाँ पे सिस्टम अपडेट पर क्लिक करके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। जैसे ही सॉफ्टवेयर अपडेट करेगा आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एंड मेक श्योर कि आपका जो दोस्तों यहाँ पे इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो ऑन रहे, इंटरनेट कनेक्टिविटी डिसकनेक्ट नहीं हो रहना चाहिए आपका, ठीक है। मोबाइल पे नेटपैक वगैरह चेक कर ले, तो ये सारे चीज़ आपको फॉलो करना है और मोबाइल सॉफ्टवेयर यहाँ पे अपडेट करना है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। बाय एनी चांस अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो दोस्तों आपको सिस्टम पर जाना है, उसके बाद रीसेट पर क्लिक करके फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना है। फैक्ट्री डेटा रीसेट करने के बाद हॉटस्पॉट डेफिनेटली काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.